आप में से कई लोग ये जरूर जाना चाहते होंगे कि आखिर Fantastic Beasts और Harry Potter की मुवीज में क्या connection है तो गाइस मैं हूँ आमेश और आज मैं explain करूँगा connection between Harry Potter and Fantastic Beasts To be honest बहुत लोगों को Fantastic Beasts where to find them पसंदी नहीं आई थी और इसका सबसे बड़ा reason था कि उनको इस मुवी की story ही नहीं समझाई और वो सोचते रह गए कि आखिर इस मुवी का Harry Potter की मुवी से क्या connection है लेकिन इस साल Fantastic Beasts का second part आ रहा है तो इससे अच्छा क्या time हो सकता है इन दोनों मुवीज के बीच का connection समझने के लिए तो इन दोनों मुवीज यानि कि Harry Potter और Fantastic Beasts में एक ही character common है वो है Dumbledore यानि कि ये पूरी series Dumbledore की backstory है और इस मुवी की कहानी Harry Potter की first movie की 60 साल पहले की है Fantastic Beasts के series में तीन main characters है Dumbledore, Newt Scamander और Gillette Grindelwald सबसे पहले बात कर लेते हैं Newt Scamander के बारे में और वो कैसे connected है Harry Potter की movies से Newt Scamander Dumbledore का खास student है और उसे जानवरों से बहुत प्यार भी है इसी कारण Fantastic Beasts Where to Find Them में हमने उसे कई अलग अलग तरह के बीश्ट के साथ देखा वो उन जानवरों को पकड़ता है ताकि उनके साथ कुछ गलत ना हो और साथ ही उन पे research भी करता है फिलाल वो इन जानवरों पे book लिख रहा है रही बात इस character की Harry Potter की movie से connection की तो आगे चलकर Newt की लिखी book को Hogwarts में पढ़ाया जाता है और हमारे Harry Potter ने भी इसके book को पढ़ाया वैसे तो Newt को Harry Potter के movies में कभी दिखाया नहीं गया बट Harry Potter and the Prisoner of Azkaban में Marauders के map पे हमने इस character का नाम जरूर देखा इस character का एक और छोटा सा connection Harry Potter की movies से है आपको ये तो यादी होगी इतनी भेयानक और अरत को कोन भूल सकता है ये थी Bellatrix Lestrange और इसी character से related है Lita Lestrange जो की Newt की girlfriend रह चुकी है और ये बात मूवी में भी बताई गई थी अब Bellatrix और Lita का क्या relation है ये तो अभी तक reveal नहीं किया गया बट most probably Lita Bellatrix की परदादी होगी और हम जल्दी Fantastic Beasts Crime of the Grindelwald में Lita Lestrange को देखने वाले हैं अब next हम बात कर लेते हैं गिलट Grindelwald की जो की Fantastic Beasts सीरीज का main villain है और साथ ही Harry Potter की मूवी से सबसे ज़्यादा connected भी तो Grindelwald हमारे Dumbledore का दोस्त था आप इसे दोस्त से ज़्यादा दोस्ताना कह सकते हैं और Dumbledore से मिलने का उसका एक ही मकसद था कि तीनों Deathly Hallows को हासिल करना और Deathly Hallows के बारे में हमें Harry Potter की मूवी से पता है हाला कि Dumbledore को Grindelwald के plan का पता चल जाता है और Dumbledore, उनके भाई Aberforth और Grindelwald के बीच लड़ाई होती है और इसी लड़ाई में Dumbledore की बहन Ariana मारी जाती है और वहाँ से Grindelwald भाग जाता है देन कुछ सालों बाद Grindelwald Gregor विच से पहला Deathly Hallows पार्ट में देखा है और Fantastic Beasts की स्टोरी इसी इवेंट की बात की है हाला कि अभी तक हमें Grindelwald के पास इल्डर चड़ी नहीं दिखाई गई है बट ये चड़ी सेकंड पार्ट में ज़रूर दिखेगी हमें Grindelwald को एक बार और Harry Potter Deathly Hallows में दिखाया गया जहां वॉल्डिमॉट नर्मेंगार्ड प्रिजन में उससे इल्डर चड़ी के बारे में पूछने आता है बुक्स में ये सीन ऐसी नहीं थी बलकि वॉल्डिमॉट ने यहां Grindelwald को मार दिया था तो ये था Harry Potter और Fantastic Beasts के बीच का कनेक्शन अगर आपको और सिंपली इसको समझना है तो आप ऐसे समझ सकते है जादू गरो के दुनिया में तीन सबसे बड़ी लड़ाई हुई है जिसे Wizarding War बोला जाता है सबसे पहले थी Global Wizarding War जिसमें Dumbledore और Grindelwald के बीच में लड़ाई हुई थी लेकिन अपनी मा की जादू की वज़े से Harry बच गया तीसरी और आखरी लड़ाई थी Second Wizarding War जिसमें Harry Potter और Lord Voldemort का सामना हुआ था और इस लड़ाई में Voldemort मारा जाता है और इसी वार को हमने Harry Potter के सारे मूवीज में देखा है तो गाइस यह थी इन दोनों मूवीज के बीच की कनेक्शन अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए और ऐसी कॉंटेंट के लिए सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को देखने के बाद मैं रिकमेंट करता हूँ कि आप मेरी Fantastic Beats Crimes of the Grindelwald का ट्रेलर ब्रेक्डाउन जरूर देखें मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊँगा तिल देन बी देसी, बी नर्ड